नमो नमः। sanskrit nidhi चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम कक्षा आठ के लिए निर्धारित संस्कृत पाठ्यपुस्तक संस्कृत रत्नम का एकोनविंश अर्थात उन्नीसवां पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है gantantra diwas. और आज के वीडियो में हम इस पाठ का संपूर्ण हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य दोनों देखेंगे। तो हम आगे बढ़ें उससे पूर्व मैं आपको बता दूं कि यदि आप इस पुस्तक से संबंधित पिछले पाठों के वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिलेगा, तो आप वहां जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का पाठ। gantantra diwas. प्रत्येकं वर्षे जनवरी मासस्य 26 दिनाङ्के अस्माकं देशे गणतन्त्रदिवसस्य आचरणं क्रियते। प्रत्येकम अर्थात हर, वर्षे वर्ष, जनवरी मासस्य जनवरी महीने की 26 दिनांके 26 दिनांक अर्थात तारीख को अस्माकं देशे हमारे देश में गणतंत्र दिवसस्य gantantra diwas का, gantantra diwas अर्थात रिपब्लिक डे, gantantra diwas का आचरणम क्रियते, आचरण किया जाता है। आचरण किया जाना का अर्थ होता है अर्थात मनाया जाता है। हर वर्ष जनवरी महीने की 26 तारीख को हमारे देश में gantantra diwas का आचरण किया जाता है अर्थात मनाया जाता है। गणतंत्र दिवसस्य आयोजनं किमर्थम् अस्मिन् दिने भवति? gantantra diwas का आयोजनम आयोजन किमर्थम अर्थात क्यों, अस्मिन् दिने इस दिन, भवति होता है कि gantantra diwas का आयोजन अस्मिन् दिने इस दिन किमर्थम भवति क्यों होता है, इसका क्या कारण है। कारणम कारण क्या है, देखिए, आंग्ल शासनात् मुक्तेः पश्चात देशस्य व्यवस्थित संचालनाय संविधानम अस्मिन्नेव दिने स्वीकृतम्। आंग्ल शासनात् अर्थात अंग्रेजी शासन से मुक्तेः मुक्ति के पश्चात बाद देशस्य देश की व्यवस्थित संचालनाय देश के व्यवस्थित संचालनाय अर्थात व्यवस्थित रूप से संचालन के लिए संविधानम संविधान जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको संविधान कहा जाता है। अस्मिन एव दिने इसी दिन, यहाँ पर दो अर्थ हैं, अस्मिन एव तो इसी दिन स्वीकृतम स्वीकार किया गया था, अर्थात इस दिन हमारे संविधान को हमने स्वीकार किया था ताकि हमारे देश का अच्छे से संचालन हो पाए, सुचारू रूप से इसका संचालन कार्य हो सके।
फिर से देख लीजिए, अंग्रेजी शासन से मुक्ति के पश्चात देश के व्यवस्थित संचालन के लिए संविधान इसी दिन स्वीकार किया गया। तदा प्रभृति अयं दिवसः राष्ट्रीय उत्सव रूपेण संपूर्णे अपि भारते उल्लासेन आचर्यते। तदा प्रभृति तब से लेकर, तदा तब से लेकर, अयम यह दिवसः दिन, राष्ट्रीय उत्सव रूपेण राष्ट्रीय उत्सव के रूप में, संपूर्णे अपि पूरे ही, भारते भारत में, उल्लासेन उल्लासपूर्वक, आचर्यते मनाया जाता है। राष्ट्रीय उत्सव क्या होता है? नेशनल हॉलीडेज जो है उनको हम राष्ट्रीय उत्सव कहते हैं। 26 जनवरी, 15 अगस्त और 2 अक्टूबर, ये तीन दिन राष्ट्रीय उत्सव के रूप में मनाए जाते हैं। तदा प्रभृति फिर तब से लेकर यह दिवस राष्ट्रीय उत्सव के रूप में संपूर्ण भारतवर्ष में उल्लास से मनाया जाता है। अस्मिन् दिने प्रातःकाले विभिन्नानां विद्यालयानां बालकाः बालिकाश्च राष्ट्रीयध्वजं स्वीकृत्य नगर परिक्रमां कुर्वन्ति। अब उस दिन क्या-क्या होता है ये बताया जा रहा है। अस्मिन् दिने इस दिन प्रातः काल विभिन्नानां विद्यालयानां भिन्न भिन्न विद्यालयों में बालकाः बालिकाश्च, बालक च का अर्थ होता है और बालिकाएं, बालक और बालिकाएं राष्ट्रीय ध्वजम राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकृत्य लेकर के नगर परिक्रमा नगर की परिक्रमा कुर्वन्ति करते हैं। अर्थात जो बाल विभिन्न जो विद्यालय हैं, स्कूल हैं, उनके जो बालक बालिकाएं हैं वे अपने हाथ में जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा उसको लेकर परिक्रमा करते हैं, अर्थात रैली निकालते हैं, जुलूस निकालते हैं, इस तरह से। फिर से देखिए, इस दिन प्रातः काल विभिन्न विद्यालयों के बालक और बालिकाएं राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकार करके अर्थात लेकर के नगर परिक्रमा करते हैं। विविध घोष वाक्यानि घोषयन्ति। विविध घोष वाक्यानि अर्थात अनेक घोष वाक्यों को घोषयन्ति घोषणा करते हैं अर्थात बोलते हैं। सर्वकारीय संस्थासु अन्य संस्थासु राज्यस्य विधानसभासु सार्वजनिक स्थलेषु च ध्वजारोहणस्य कार्यक्रमः भवति। क्योंकि यह एक राष्ट्रीय उत्सव है तो जो देश है उसके संपूर्ण जितने भी विभाग हैं सभी जगह यह जो हमारा पर्व है बहुत ही उल्लास और धूमधाम के साथ मनाया जाता है। तो सर्वकारीय किसको कहते हैं? सरकारी, गवर्नमेंट। तो सरकारी संस्थाओं में, अन्य संस्थासु अन्य संस्थाओं में, राज्यस्य विधानसभासु राज्य की विधानसभाओं में, च और सार्वजनिक स्थलेषु अर्थात जो पब्लिक प्लेसेस हैं, सार्वजनिक स्थलों पर ध्वजारोहणस्य कार्यक्रमः भवति। ध्वजारोहण का कार्यक्रम होता है। ध्वजारोहण अर्थात फ्लैग होस्टिंग जो होती है वो सभी जगह पर होती है। फिर से देखिए, सरकारी संस्थाओं में, अन्य संस्थाओं में, राज्य की विधानसभाओं में और सार्वजनिक स्थलों पर ध्वजारोहण का कार्यक्रम होता है। अंते सर्वे, अंत में सभी मिष्टान्नं खादति। मिष्टान्नम अर्थात मिठाई खाते हैं। विद्यालयेषु विभिन्नाः सांस्कृतिक कार्यक्रमाः आयोज्यन्ते। विद्यालयों में विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित होते हैं। सांस्कृतिक अर्थात कल्चरल प्रोग्राम्स। तो विद्यालयों में अनेक प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित होते हैं। मार्गे यत्र तत्र प्रदर्शनी स्थापिता भवति। मार्गे अर्थात रास्ते में, यत्र तत्र यहाँ वहाँ प्रदर्शनी स्थापित होती है। सर्वत्र आनंदस्य उल्लासस्य च वातावरणं भवति। सर्वत्र अर्थात सभी जगह आनंद और उल्लास का वातावरण होता है। देशभक्ति गुम्फितानि गीतानि सर्वत्र श्रूयन्ते। देशभक्ति गुम्फितानि अर्थात देशभक्ति से गुम्फितानि गुथे हुए, अर्थात ऐसे जो देशभक्ति से संबंधित, तो देशभक्ति से गुथे हुए गीतानि गीत सर्वत्र सभी जगह श्रूयन्ते सुने जाते हैं। शासनस्य अधिकारिणां संबंधिनां मित्राणां च शुभाशयः संदेशः प्राप्यते। शासनस्य अर्थात शासन के, अधिकारिणाम अधिकारियों के, संबंधिनाम संबंधियों के, च मित्राणाम और मित्रों के शुभाशयः अर्थात शुभकामनाएं संदेश संदेश प्राप्यते प्राप्त होते हैं। अर्थात क्या होता है इस दिन, जो हमारे शासन अर्थात जो हमारी सरकार है उसके जो प्रमुख अधिकारी हैं जैसे मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, इनके हमको शुभ शुभकामना संदेश प्राप्त होते हैं। इसके अतिरिक्त जो हमारे रिलेटिव्स हैं, जो हमारे मित्र हैं, उन सबसे भी हमें शुभकामना संदेश प्राप्त होते हैं। फिर से देखिए, शासन के अधिकारियों के, संबंधियों के, च और मित्राणाम मित्रों के शुभकामना संदेश शुभकामना संदेश प्राप्यते प्राप्त होते हैं। मुख्य कार्यक्रमः राजधान्यां दिल्ल्यां राजपथ इति स्थाने भवति। अब जो भारतवर्ष है उसका जो मुख्य कार्यक्रम होता है इसका gantantra diwas का, वो कहाँ होता है? राजधानी दिल्ली में राजपथ पर। ये तो हम सब लोग जानते ही हैं, तो वही इस पंक्ति में कहा गया है।
मुख्य कार्यक्रम राजधानी दिल्ली में राजपथ इति इस प्रकार के स्थाने भवति, स्थान पर होता है। यत्र देशस्य महामहिम राष्ट्रपतिः सैन्यदलानाम् अभिवादनं स्वीकरोति। यत्र अर्थात जहाँ, देशस्य देश के, महामहिम महामहिम राष्ट्रपति अर्थात जो हमारे प्रेसिडेंट हैं, तो महामहिम राष्ट्रपति सैन्य दलानाम सैन्य दलों का अभिवादनम अभिवादन स्वीकरोति स्वीकार करते हैं। जब परेड होती है तो उनका जो सल्यूट होता है वो कौन लेते हैं? जो हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट हैं वे लेते हैं। तस्मात् एक दिवस पूर्वं राष्ट्रं प्रति संदेश भाषणं प्रददाति। और उससे एक दिन पूर्व राष्ट्रपति क्या करते हैं? तस्मात् उससे एक दिवसम पूर्वम एक दिन पूर्व राष्ट्रं प्रति राष्ट्र के प्रति संदेश भाषणं प्रददाति, संदेश भाषण प्रददाति अर्थात देते हैं। कौन देते हैं? राष्ट्रपति। आगे देखिए, यत् संविधानं भारतस्य व्यवस्थित संचालनाय निर्दिशति। यत् अर्थात जो संविधानम संविधान भारतस्य भारत के व्यवस्थित संचालनाय व्यवस्थित संचालन का निर्दिशति निर्देश करता है या व्यवस्थित संचालन के लिए निर्देश देता है, तस्य निर्माणार्थम उसके निर्माण के लिए अर्थात उस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए 1946 ईस्वी वर्षे 1946 ईस्वी वर्ष में दिसंबर मासस्य दिसंबर महीने की 9 दिनांके 9 तारीख पर संविधान सभाया संविधान सभा की प्रथमा गोष्ठी आयोजिता, प्रथम गोष्ठी आयोजित की गई। गोष्ठी अर्थात सभा, मीटिंग। फिर से देखिए इसको कि जो संविधान भारत के व्यवस्थित संचालन के लिए निर्देश देता है उसका उसके निर्माण के लिए 1946 ईस्वी वर्ष में दिसंबर महीने की 9 तारीख पर संविधान सभा की प्रथम गोष्ठी आयोजित की गई। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी वर्षे नवंबर मासस्य 26 दिनांके संविधानस्य निर्माणं जातम्। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी वर्ष में नवंबर महीने की 26 दिनांक को संविधान का निर्माण जातम हुआ, अर्थात इस दिन हमारे संविधान का निर्माण हुआ। छब्बीस जनवरी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संपूर्ण हुआ उसका निर्माण। अस्याः संविधान सभायाः अध्यक्षः आसीत् डॉक्टर राजेंद्र प्रसादः, निर्माण समिते अध्यक्षः डॉक्टर भीमराव अम्बेडकरश्च आसीत्।
अस्याः संविधान सभायाः अर्थात जो संविधान सभा बनी थी, अस्याः इसके संविधान सभायाः संविधान सभा के अर्थात इस संविधान सभा के अध्यक्षः आसीत्, अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। निर्माण समितेः निर्माण समिति के अध्यक्षः अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकरश्च आसीत्, भीमराव अंबेडकर थे। अर्थात जो संविधान सभा बनी थी उस संविधान सभा के अध्यक्ष तो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और जो संविधान निर्माण समिति थी उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। संविधान निर्माणस्य पश्चात 1950 ईस्वीय वर्षे जनवरी मासस्य 26 दिनांके देशेन इदं संविधानम् अंगीकृतम्। अब हमारा संविधान बना 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, अर्थात 1949 में। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को हमने उसको स्वीकार कर लिया। इसीलिए जो 26 जनवरी का दिन है वो gantantra diwas के रूप में मनाया जाता है। अब इस पंक्ति का अर्थ देखिए। संविधान निर्माणस्य, संविधान निर्माण के पश्चात बाद 1950 ईस्वी वर्षे 1950 ईस्वी वर्ष में जनवरी मासस्य जनवरी महीने की 26 दिनांक के 26 दिनांक को देशेन देश के द्वारा इदम यह संविधानम संविधान अंगीकृतम स्वीकार किया गया। तदा प्रभृति तब से लेकर अस्य इस संविधानस्य संविधान के निर्देशेनैव निर्देश से ही संपूर्णस्य देशस्य संपूर्ण देश की सर्वाः व्यवस्थाः सभी व्यवस्था प्रचलन्ति प्रचलित हैं। अर्थात जिस दिन से संविधान हमारा लागू हुआ है उसी दिन से इस संपूर्ण देश की व्यवस्था उस संविधान के अनुसार ही चल रही है। आगे देखिए, अस्माकं संविधानं विश्वस्य विशालं संविधानम् अस्ति। अस्माकं अर्थात हमारा संविधान कॉन्स्टिट्यूशन विश्व का विशाल अर्थात बहुत बड़ा संविधान संविधानम अस्ति। दो पद है यहाँ पर, संविधानम संविधान अस्ति है। हमारा संविधान विश्व का विशाल संविधान है अर्थात बहुत बड़ा संविधान है। लिखिते अस्मिन् संविधाने तीन सौ पिचानवे अनु, अनुच्छेदाः दस अनुसूचयश्च सन्ति। अब इस संविधान में क्या है, इसका स्वरूप क्या है, तो देखिए अस्मिन् लिखिते संविधाने, इस लिखित संविधान में अर्थात हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हुआ है, कोई बुक है जिसमें वो संविधान लिखा हुआ है, लिखित रूप में है, तो इस लिखित संविधान में तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद च और दस अनुसूच्य, तो दस अनुसूचियां सन्ति हैं।
अस्माकं संविधानं संपूर्ण प्रभुत्व संपन्नं पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्यस्य स्वरूपं देशस्य कृते प्रददाति। अब ये संविधान क्या करता है, ये इस पंक्ति में बताया गया है कि अस्माकं हमारा संविधान संविधान भारतस्य स्वरूपम, भारत के स्वरूप को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्यस्य गणराज्य का स्वरूपम स्वरूप देशस्य कृते देश के लिए प्रददाति प्रदान करता है। जब हमसे पूछा जाता है कि भारत किस प्रकार का देश है तो हम कहते हैं भारत संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न एक पंथ निरपेक्ष एक लोकतांत्रिक गणराज्य है। ऐसा हम क्यों बोलते हैं? ये जो स्वरूप है भारत का, ये कौन प्रदान करता है? जो हमारा लिखित संविधान है, उसके कारण से भारत का स्वरूप कैसा है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, पंथ निरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य। ये इस पंक्ति में कहा गया है। फिर से देख लीजिए, हमारा संविधान भारत के स्वरूप को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य का स्वरूप देश के लिए प्रदान करता है। कृते जो अर्थ होता है वो के लिए अर्थ में अर्थात चतुर्थ विभक्ति के अर्थ में आता है। अत्रत्यं लोकतन्त्रं संसदीय व्यवस्थानुरूपं कार्य करोति यत्र नागरिकाणां मूलाधिकाराः कर्तव्यानि च लिखितानि सन्ति। अत्रत्यम अर्थात यहाँ का लोकतंत्रम लोकतंत्र, कहाँ का लोकतंत्र? भारत का लोकतंत्र। तो यहाँ का लोकतंत्र संसदीय व्यवस्था अनुरूपम, संसदीय व्यवस्था के अनुरूप, संसदीय व्यवस्था पार्लियामेंट्री सिस्टम, हमारे यहाँ पार्लियामेंट्री सिस्टम है, तो संसदीय व्यवस्था के अनुरूप कार्यम करोति, कार्य करता है, यत्र जहाँ नागरिकाणाम नागरिकों के जो सिटीजन्स हैं उनके मूलाधिकाराः मूल अधिकार कर्तव्यानि च और कर्तव्य लिखितानि सन्ति, लिखित हैं। अस्माकं संविधानम हमारा संविधान न्यायिक पुनरावलोकनस्य अधिकारो अपि अस्मभ्यं प्रददाति। हमारा संविधान न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकारो अपि अधिकार भी अस्मभ्यं हमको प्रददाति प्रदान करता है। समये समये समय समय पर आवश्यकताम अनुभूय आवश्यकता को अनुभव करके अस्मिन् संविधाने इस संविधान में परिवर्तनम संशोधनम च परिवर्तन और संशोधन भवति होता है। अर्थात ऐसा नहीं है कि जब उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी नाइन में जो हमारा संविधान बना तब से वो वैसा का वैसा ही है। समय समय पर जब लग, कोई आवश्यकता नजर आती है कि इसमें ऐसा परिवर्तन होना चाहिए, इस नियम में ऐसा होना चाहिए, इस अधिकार में ऐसा होना चाहिए, तो समय समय पर उस आवश्यकता को देखते हुए उसमें परिवर्तन और संशोधन भी होते रहते हैं।
इदानीं पर्यन्तम अभी तक 80 संशोधनानि जातानि। अभी तक 80 संशोधन हो चुके हैं, अर्थात संविधान में 80 करेक्शन हो चुके हैं। ये आपकी पुस्तक में बहुत पुराना डेटा दिया हुआ है, लेकिन अभी तक 93 हो चुके हैं करेक्शन, जो संशोधनों की संख्या है वो 93 हो चुकी है। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद। और ये है पाठ के अंत में आए हुए अभ्यास कार्य, शब्दार्थ, माफ कीजिएगा। और अब है प्रश्न उत्तर। पहला है गणतंत्र दिवसस्य आचरणं कदा भवति? तो गणतंत्र दिवसस्य आचरणं जनवरी मासस्य 26 दिनांके भवति। संविधान सभायाः अध्यक्षः कः आसीत्? संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसादः। निर्माण समितेः अध्यक्षः, अध्यक्षस्य नाम किम्? निर्माण समिति के अध्यक्ष का नाम क्या है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकरः। भारतस्य संविधानं कदा अंगीकृतम्? भारत का संविधान कब स्वीकार किया गया? 1950 ईस्वी वर्षे। भारत संविधाने कति अनुच्छेदाः सन्ति? भारत के संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तीन सौ पचानवे, थ्री नाइन्टी फाइव। संविधाने कति अनुसूच्यः सन्ति? संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? 10। अगला प्रश्न है रिक्त स्थानानि पूरयत। ये पाठ के अंदर से ही लिए गए हैं। तदा प्रभृति अयं दिवसः राष्ट्रीय उत्सव रूपेण आचर्यते। हिंदी अर्थ अपन देख चुके हैं पीछे। विद्यालयेषु विभिन्नाः सांस्कृतिक कार्यक्रमाः आयोज्यन्ते। मुख्य कार्यक्रमः राजधान्यां दिल्ल्यां राजपथ इति स्थाने भवति। दिसंबर मासस्य, दिसंबर मासस्य 9 दिनाङ्के संविधान सभाया प्रथमा गोष्ठी आयोजिता। भारतस्य संविधानं लिखितम् अस्ति। संधि विच्छेदं पदच्छेदं वा कुरुत। अगला प्रश्न है कि संधि विच्छेद या पदच्छेद कीजिए। प्रत्येकम प्रति प्लस एकम, मित्राणां च मित्राणां प्लस च, संविधानम अस्ति संविधानम प्लस अस्ति, अधिकारोपि अधिकारः प्लस अपि। एतेषां शब्दानां बहुवचनांत रूपं लिखत। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं जो एक वचन के हैं, उनका आपको बहुवचनांत रूप लिखना है। दिवसस्य दिवसानां, शासनेन शासनै, सभायां सभासु। तो ऐसा करते हुए आपको उस जो भी शब्द दिया गया है उसकी विभक्ति देखनी है कि उस शब्द में कौन सी विभक्ति है। जैसे दिवसस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन है तो हम यहाँ षष्ठी विभक्ति का ही बहुवचन रूप लगाएंगे। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। इसके लिए आपको शब्द रूप याद होना अत्यावश्यक है।
अगला प्रश्न है, उस गीतम गीतानि स्थाने स्थानेषु अनुच्छेदः अनुच्छेदाः संशोधनम संशोधनानि। तो ये थे बहुवचनांत रूप। अगला प्रश्न है, दा धातु लट लकारस्य रूपाणि लिखत। दा धातु के लट लकार के रूप लिखिए। तो ये प्रथम प्रथम पुरुष एक वचन के रूप है, ये द्विवचन है, ये बहुवचन है, ये प्रथम पुरुष है, ये मध्यम पुरुष है, ये उत्तम पुरुष है। ददाति दत्त ददति प्रथम पुरुष, ददासी दत्थ ददत दत्थ मध्यम पुरुष, ददामि दद्व दद्म ये है आपका उत्तम पुरुष। अगला प्रश्न है, एतान शब्दान प्रयुज्य एक एकम वाक्यम रचयत। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनका प्रयोग करके एक एक वाक्य की रचना कीजिए। पहला शब्द है किमर्थम, अर्थात किस लिए, क्यों। त्वम किमर्थम आपणम आपणम गच्छसि, तुम किस लिए आपणम अर्थात बाजार जा रहे हो। तदा प्रभृति, तब से लेकर। तदा प्रभृति सह विवेकानंदः इति नाम्ना प्रसिद्धः अभवत्। तब से वह विवेकानंद इस नाम से प्रसिद्ध हुए। ध्वजः, झंडे को ध्वज बोलते हैं। श्वेत ध्वजः शांति प्रतीकः भवति। श्वेत ध्वज शांति का प्रतीक होता है। अध्यक्षः अध्यक्ष, तस्य समारोहस्य अध्यक्षः शिक्षा मंत्री आसीत्। उस समारोह के अध्यक्ष शिक्षा मंत्री थे। गणराज्यम, भारत देशः एकं गणराज्यम् अस्ति। भारत देश एक गणराज्य है। संविधानम, अस्माकं संविधानं विश्वस्य विशालं संविधानम् अस्ति। हमारा संविधान विश्व का विशाल संविधान है। तो ये था इस पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। यदि फिर भी आपका कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।